अब देखे मेरे पास क्या quadrant operation ठीक है तो सबसे पहले मैंने लिया है one quadrant operation one quadrant operation one quadrant operation correct ठीक है तो आप देखे मैंने यह आप चार डिवाइसे बना रखें यह मैंने सिंबल सबके बना रखें तो आप ध्यास देखना इस पे इतना मसोचना भी रुके रहो भी बताओं इसको ठीक है तो मेरे पास क्या है अगर मैं डायोट की बात करता हूँ तो डायोट की जो characteristic होती है एक off state होती है एक on state होती ठीक है तो आप ध्यास देखो डायोट के अगर आप बात करते हो तो डायोट में हमेशा क्या होता है दिस description हो गया कि अगर आप बात कर रहे हो जब भी डायोट आपका on होगा ध्यास सुनते रहन स्चीश जब भी आपका diode आपका on होता है, किसी भी device diode का अगर on होनिक बात की जाती है, तो इसका मतलब जब जब diode में current, anode से cathode की तरफ flow करेगी, तब भी आपका diode on कहा जाएगा, अगर आपका current, cathode to anode की तरफ आपको दिखाए देगी, diode क्या होगा आपका off state में, अगर मैं कह रहा क्या होना चाहिए, positive पे और cathode potential कहा होना चाहिए आपका negative पे, इसका मेनी हो गया, ध्यास देना ज़रा, ठीक है, कि जब, तो मैं यहाँ दो state हमेशा बताऊंगा, ठीक है, सबसे पहले मैं diode की बात करता हूँ, तो diode के लिए देखे, quadrant मैं बना रहा हूँ, ठीक है, this is my current, this is my voltage ठीक है, तो आप देखे, रऍचन जर्षघ्रण से, जो भी current या voltage है, यह terminal की current है, और terminal का voltage ध्यान रकना इस चीज़को है, यहां का voltage है और यहां की current आपके, करेक्ट हूँ इतनी बार, ठीक है, मेरा जो reference है, वो plus minus क्या है, V है, और current यहां से क्या जा रहा है, आई जा रहा ह क्या एनोट से कैथोड की तरफ कहलाएगा, मतलब करेंट कैसी फ्लो करेगी, इन दिस डिरिक्षिन, जब भी डायोड आपका on करेगा, करेंट आपकी क्या करेगी, फ्लो करेगी, और अगर आईडियल डायोड आप ले रहो, कि जब भी डायोड आउन करेगा, करेंट की वैलू क्या मिलेगा, आपको positive मिलेगी, तो यह मैंने बना दिया, तो on state मैं current को arrow show करूँगा, off state के लिए हमेशा मैं voltage show करूँगा, यह चीज़ ध्यान लखना, तो इसका मतलब current आपको यहाँ कहीं मिलेगा, current की वैलू कुछ मिल गए आपको, like this one, ठूतनी बाद, ठीक है, voltage क्या मिलना आपको, 0 मिलेगा under on state condition में, ठीक है, voltage क्या मिला, 0 मिला, current आपको यहाँ पर मिल गई, is it correct, next बताइए, जब भी diode आपका off होगा, तो जो anode से cathode का voltage होगा, प्लस माइनस कितना है, V है, यही है ना, प्लस माइनस V, ठीक है, anode से cathode का voltage हमेशा क्या मिलेगा आपको, negative amount, मिलेग अग नी, मिलेग बोलो ना, ठीक है, anode से जो cathode का voltage मिलेगा, जब भी diode off होगा, तो anode से cathode के बीच का जो voltage होगा, वो क्या कहलाएगा, आपका negative होगा, अगर वो negative है, तो इसका मतलब कितना होगा आप पास, negative यहां कहीं आएगा, और जब off होगा, तो अगर ideal case है, तो current के value क्या मिलेग जीरो, तो मतलब जब off है थी यह state, current के value 0, जब on है थी यह state, voltage के value क्या मिलेग जीरो, ताब बताई मेरे रखो, यह किस quadrant operate कर रहा है, इस वाले quadrant में है की नहीं, बोलो न, current की value क्या है, positive, V की value क्या है, negative, इसका मतलब कैसा operation आपका, single quadrant operation, किस quadrant operate कर रहा है, second quadrant में, तो इतनी बार, ठीक है, तो इसका operation हमेशा किसमें मिलेगा आपको, हमेशा किसमें मिलेगा, एक quadrant का operation मिलेगा, this is this one, correct, जब on है, ध्यान देना, जब यह on है, current आपको मिलेगी, voltage के मिलेगा, zero, जब off है, तो voltage negative मिलेगा, क्यों, anode to cathode voltage आपको negative मिलेगा, इसका मतलब क्या होई, यह value negative आएगी, तो negative आएगी, तो मैंने इसलिए negative यहाँ शोकिया, तो quadrant operation क्या मिलेगा, आपका one quadrant, इसका मतलब, इसका मतलब, diode जो है, वो क्या है आपका, unidirectional, unidirectional current, flow device, flow device, correct, next क्या है, second, diode is a, diode is a, unipolar, unipolar device, unipolar के हाँ मतलब, कोई आपका, doping levels नहीं है, कि आपका, इसमें, minority charge carrier है, majority charge carrier, इससे, polar का meaning ने, polar का meaning के ओल, polarity से है, correct, इतनी बाद, इसमें, एक ही polarity, आपको मिलेगी, negative polarity, इसका मतलब, off state में, वो कौन सा voltage, block कर सकता है, उसको represent करता है, तो वो हमेशा, कौन सी polarity को, block करेगा, negative polarity के ओल, block करेगा, कभी positive voltage को, block नहीं कर सकता, that is not possible, ठीक है, diode हमेशा, negative voltage को, क्या करता है, block करता है, और positive voltage के बादे, वो अन होता है, correct, उतनी बाद, तो blocking voltage, negative है, तो मैंने क्या कर दिया, एक ही polarity के ओल, block कर सकता है, तो इसलिए मैंने क्या बोला, diode is a unipolar device, अगर diode, दोनो voltage को block कर सके, diode, total, दोनो voltage, plus को block कर ले, negative को block कर ले, जैसा कि C-R माप को होता है, तो आप कहोगे, it is a bipolar switch, इतनी बाद, बट ये एक ही voltage को block करेगा, मतलब, ये जो polar वाला concept आप यूज़ करो, unipolar, bipolar, ये हमेशा किसी state के लिए होता है, off state के लिए, और ये वाला जो concept होता है, किसी state के लिए होता है, on state, तो current एक ही direction में देगा, बट बोल्टेज आपका, आई भी characteristic क्या होती है, current हमेशा कौन सी यूज़ करते हो आप, IC current, next बताई, voltage कौन सी होता है, VCE, तो जब भी आप static characteristic, आप BGT बनाते हो थो हमेशा, VCE voltage और किसके बीच में, जो collector current होती हो उसके बीच में, collector, emitter, और कौन सा base term देख, बीचेटी आपका एक current control device है, current control मतला, base में अगर current नहीं है, तो BGT का operation नहीं होगा, base में अगर current आप देते हो, तो definitely BGT क्या करती है, आपके operate करती है, और तीन reason आपको होते हैं, एक cut-off reason होता है, एक saturation reason होता है, एक क्या होता आप पास, कौन सा reason होता आपका, amplification reason बाग पास available होता है, cut-off reason आप पास होगा, एक आपका saturator reason बाग पास होगा, तो आपको पता होना चाहिए, किस reason में आपका यह जाके, आपका operate करने वाला है, तो अब दीखे ज़रा, ध्यान से, तो मेरे पास क्या में लेगा आपकास, BJT मगर बात करते हो, तो मैं क्या करूँ, अगर base current की value 0 है, IB की value क्या है बेटा, 0 ampere है, तो base current की value 0 है, तो आपकास क्या में लेगा आपको, बहुत ही minute amount of current flow करेगी, लग भग यह क्या होगा आपकास, this one is IB is equal कितना 0, तो यह वाला जो आपकास value मिल रही current की, यह कौनसी value आप मिलेगी, this is IC की leakage current value होगी, that is very low amount of value, तो आप मतलब, यह वाला जो reason है, जब तक आप base drive नहीं provide कर रहो, इस reason क्या बोलते हैं, cut-off reason, कौनसी reason बेटा, cut-off reason, correct, this is cut-off, I'm not going into the so depth, आपको depth यहाँ जुरूत नहीं पड़ेगी, आप बस इसको logic समझो, आप BJT पढ़ते भी हो, MOSFET पढ़ते भी आप हो, अब बताइए, जैसे आप current बढ़ाते चले जाओगे, current अगर बढ़ती चले जाएगी, आपको पास क्या मिलता, बताइए, IB के value जैसे आपने थोड़ा बढ़ा है, current के value IC आपके increase करना स्टाट कर देगी, तो यह मैंने कह दिया, IB1, next बताइए, और current आप बढ़ाते जाओ, और आपको पास value मिल जाएगी, IB2, और आप base current के और value बढ़ा होता, आपको पास क्या मिले गए, IB क्या, 3 value, तो आपको पास क्या मिल गया, आपको पास, यह reason कैसा reason होगा आपका, cut-off reason होगा, यह वाला reason कॉंसर reason होता है, this reason, यह कॉंसर reason होता आपका, और एक reason आपको आपका, होता है ठीक है तो आप बताई यह वाला रीजन क्या होता है आपका सैच्टूरेटर रीजन तो मेरे पास क्या मिल गया इस दा सैच्टूरेटर रीजन और यह वाला जो रीजन होता है यह क्या होता आपका एक्टिब रीजन एक्टिब रीजन या एम्प्लिफिकेशन रीजन पर अगर पावल लेक्ट्रोनिक्स में आप बात कर रहो और BJT को as a switch आप यूज़ कर रहो था हमेशा या तो on होगा या तो क्या होगा आपका off इसका मतलब दो ही reason को यूज़ होंगे या हमेशा एम्प्लिफायर्स में यूज़ किया जाता है वाला reason आप पास ये reason क्या होगा cut off reason, cut off reason हमेशा switch कैसे behave करेगा as a off switch saturated reason कैसे behave करेगा as a on switch ऐसा इसलिए कि cut off reason में VC value आपको जादा मिलेगी in saturated reason में IC value जादा मिलेग, VC value क्या मिलेगा आपको कम मिलेगी तो आप पास क्या हो गया हमेशा याद रखे, चाहे इसकी characteristic को चाहे इसकी characteristic को तीनों characteristic बेटा exactly same होती है कोई फरक तीनों नहीं होता आप ध्यान रखना में शाद कि cut off reason और क्या आपका saturated reason और ये क्या reason होता, active reason यहाँ पाप ध्यान देना ये current control device आपको होता है इसलिए current control device होता है क्योंकि इसमें जब तक base drive नहीं अबलेबल होगी आपका BJT on नहीं करेगा तो आप बताई मेरे को इसका meaning यह हो गया कि जब जब आपका BJT on करेगा जब जब BJT आपका बिटा क्या करेगा on करेगा base drive आपको देना पड़ एक base drive दिए BJT अगर आपका on करेगा ता आप बताई मेरे को current का flow कहा होगा IC current IC current हमेशा कहा होता है collector to emitter current तो current का flow तो यह मिलेगा आपको IC current ठीक है next बताई जब-जब BJT आपका cut-off reason में होगा मतलब off state होगा base drive आपना ही provide कर रहे हो ता बताई VC की value आपको मिलेगा VC की देखो value क्या मिलेगा आपको positive value तिसका मतलब C से E की तरफ voltage तो जब भी BJT off करेगा voltage जो ब्लॉक करने वाला कौन सा voltage कहलाएगा VC से E का voltage मतलब positive voltage को block कर रहा है positive current को flow कर आएगा जब on करेगा तो positive current flow करेगा वो collector current होगी जब आपका off करेगा तो किस voltage को block करेगा मतलब उस open switch के cross कितना आपको voltage दिखाए देगा वो उसका C से E terminal का उस time पे जितना voltage होगा इसका positive voltage तो आप बताए कोडरेंट अगर मैं बनाऊ तो जब आपका BGAT on है तो on state होगा तो इसके cross voltage का मिलेगा 0 इसका मतलब current के value क्या मिलेगा आप पास This is your maximum current जब वो off करेगा तो IC value क्या मिलेगा 0 IC value 0 हो गई V का जो voltage ब्लॉक कर रहा है single quadrant switch होता है नेक्स्ट पताइए कैसा switch है unidirectional current flow device है negative current कभी ने अबलेबल होगी हमेशा positive current आपको मिलेगे negative there is no current ठीक है तो इसका मिलब unidirectional current flow device आपका हो गया दूसरा BJT is a BJT is a unipolar या bipolar device bipolar BJT किसले कहा जाता है majority minority carrier के sense में उसको bipolar करो बट यहां power electronics में bipolar का meaning समल लो किस type का voltage वो block कर रहा है जब वो off है तो आप बताइए कि वहले एक ही voltage ब्लोक करेंगा ना positive voltage वो भी कौन सा voltage होगा VC से E के तरफ का voltage मतलब कैसा voltage एक voltage यह भी कैसा switch होगा it is also a unipolar switch correct वितनी बार unipolar हो गया unidirectional हो गया one quadrant इसका operation है next बताइए MOSFET का अगर हम बात करेंगे तो इध्यास देखे जरा यह मैं हटा रहा हूँ अब अगर MOSFET का आप बात करोगे तो MOSFET देखे जर ध्यास से MOSFET एक voltage controlled device है MOSFET क्या होता है voltage controlled device G से S के बीच का voltage जो होता है वही उसको control करता VGS जिसको हम बोलते है तो मैंने कह दिया कि जब तो drawing जो होगी static characteristic जो होगी वो ID current होता है D to S current तो यहाँ मैं क्या बना हूँ बोलो बेटा ID current next बताए voltage का होता है D से drain to source का voltage तो यहाँ क्या लिक होग मैं VDS इतनी बाद control कौन करेगा BJT on होगा off होगा कौन control करने वाला GCS का voltage इसका मतलब आप पास यहाँ क्या होगा आप पास GCS का voltage तो सबसे पहले जब यह voltage नहीं आप apply कर रहो तो when VGS is equal कितना बेटा 0 तो आप पास जो भी आप पास characteristic आएगी वो कौन से reason कहलाएगी cut off reason की नेक्स्ट बताइए जैसे ऐसे VGS आप बढ़ाते जाओगे VGS1 VGS2 VGS2 VGS क्या 3 तो आपको तुरंत आपकी static characteristic develop होने लगीगा current drain to source आपकी flow करना start कर देगे तो इसमें भी same reason cut off reason यहाँ क्या आप पास this is your saturated reason तो इसका मेनी हो गया कि MOSFET जब भी आपका on करेगा किस reason में आप करेगा saturated reason MOSFET जब भी off करेगा किस reason में रहेगा cut off reason में तो आप बताए जब भी on करेगा drain to source current आपकी flow करेगी और जब भी off करेगा तब इसके cross voltage कितना मिलेगा plus minus VDS तो इसका मतलब हो गया कि MOSFET बगर आप ध्यान से देखो तो MOSFET में भी क्या आपको मिल रहा है current जब भी on करेगा तब क्या मिलेगा current के value बोली जब भी MOSFET के लिए बनाए अगर तो MOSFET में भी current D2S positive current माने हो आप तो this is positive current voltage उस time पर क्या होगा 0 next जब यह off करेगा current के value 0 हो जाएगा इसके cross जो block करने वाला voltage कितना मिलेगा VDS तो VDS भी क्या है positive voltage तो ये भी कैसा operation हुआ आपका 1 quadrant operation अब बात आती gate 2018 के question के gate 2018 में same चीज़ दिया हुआ था बट इसको इन्होंने bi-directional ले रखा था ठीक है बट ऐसे कई बार exam में question पूछे जा चुके है static IV characteristic के basis पर अगर question आपसे पूछे गए है in power electronics तो बेटा उसको वहाँ पुनोंने unidirectional लिया हुआ है ठीक है तो आप अब इसको कहना अब इसके उपर क्या बोला जाए actually MOSFET और IGBT MOSFET और कौनसे बेटा IGBT ठीक है इनके अंदर internal internal body diode का action होता है body diode ठीक है अभी वागे आने बाला है internal body diode का meaning होता है कि इसके across एक internal body diode inherently connected होता है body diode ठीक है तो अगर body diode यहां connected होता है इसका मतलब current का flow D2S भी possible है और इधर सीधर भी current जा सकता क्योंके यहां diode है इसलिए इसको bi-directional current भी बोल देते है बट ऐसा exam में ही आया है जब भी अगर bi-directional use किया गया है जब भी किसको MOSFET को हमेशा बेटा वहाँ पे body diode उन्होंन हमेशा बना के दिया है कभी आज तक उन्हों नहीं बना के नहीं दिया था ठीक है बट इस बार उन्होंन ऐसा पूछा 18 में उन्हों simply आपको MOSFET दे दिया और उन्होंन कह दिया बताई यह इसका क्या होगा bi-directional होगा का आपका unit direction होगा तो अब क्योंकि IIT है अब हम क्या बूल सकते है ठीक है बिल्कुल body diode आपका action होता है तो अगर next time से इस पे कोई question आता है MOSFET पे तो आप ध्यान रखना मेशा हो उसको आप bi-directional count कर सकते हो तो आप ज़्यादा confused मत हो यह इस चीज से क्योंकि ऐसा पूछा गया 18-miter road की ने ऐसा लिया थी इस चीज को तो आपको इस चीज को मानना पड़ेगा तो इतनी बार बट उससे पहले भी MOSFET आपसे पूछा गया है बट कभी बे आपके body diode को show नहीं किया गया था तब तक उसको हमेशा क्या मानते था आप यूनिडिरेक्शनल करेक्ट हो इतनी बार और MH राशित के आप बात करोगे खान चंदानिक बात करोगे तो फस्ट अटेम्ट में उसको यूनिडिरेक्शनल मानते बाद में उसे में भी एक्स्प्लेनेशन दिया हुआ है तो आप क्या करोगे अगर मौस्पट आप आएग तो इसको आप क्या मानते हुआ हमेशा बायदिरेक्शनल करेंट फ्लो अभी मैं दिखाओंगा इस चीज़ को तो यहाँ छोड़ दीजे इस चीज़ को, आगे आपको दिखाता हूँ, यह चीज़ कैसे आपके होगी, correct, ओके, तो आप exceptional में इस MOSFET को आप अलग कर देना, ठीक है, MOSFET आपका unidirectional current flow according to 18 में नहीं लिया गया है, ठीक है, बिलकुल सही बात है, internal body diode का action होता है, bidirectional होगा, ठ यहाँ पर diode अगर show कर दे, तो यह दिखाया जा सकता है, यह bidirectional, बट अगर simply MOSFET बनाया गया, तो उसको unidirectional ही मानना चाहिए, correct, यह मेरा opinion है, rest is okay, correct, यह चलिए, आप देखते है, IGBT, IGBT का अगर हम बात करते हैं, अब IGBT में भी internal diode का action होता है, ठीक है, बट उसको नहीं लिया उन्हों का BB, बस उन्हों इसको अकेले ले रखा, ठीक है, तो आप देखें, IGBT आग पास क्या है, अगर मेरे पास क्या है, this is your, this is your IV characteristic, अगर मैं IGBT बनाऊगा, तो मेरे पास क्या मिलेगा, collector to emitter current होगा, यहाँ आप IC current होगा, और जो voltage होगा, जिसके बीच बनता है, that is your VCE, ठीक है, तो IGBT बापका क्या है, that is your what, that is your voltage control, ठीक है, voltage अगर control G और E की बीच का voltage decide करेगा, का IGBT on होगा अगर नहीं होगा, तो similarly, same characteristic आपके बनीग बेटा, जैसे आपने अभी तक बना है, कोई changes नहीं होने वाला, this is like this one, correct, तो यह reason क्या होगा, cut off reason, cut off reason, correct, और next reason, यह वाला reason क्या होगा, आपका, saturated reason, saturated reason, correct, तो इतनी बाद, ठीक है, तो इसमें आपका device on रहेगा, और इसमें device आपका क्या होगा, बेटा, off state में, correct, और यहां voltage क्या होगा, control क्या होगा, VG2E voltage, that is equal to 0, next क्या, VGE क्या, 1, VGE क्या, 2 and so on, ठीक है, तो इसका मतलब होगा, कि और जब IGBT on करें, कौन से reason होगा, saturated reason, उस case में IC current आपके flow करेगी, और अगर ideal कह रहे हो, तिस switch के cross V, C, C, E के बीच का voltage जो मिलेगा, आपको, क्या मिलेगा, आपको, 0V, इसका मलग कहा operate करेगा, यहां operate कर गया, जब जब on होगा, voltage 0 होगा, current flow कर गया, next, जब भी off करेगा, current value 0 हो जाएगी, और जो voltage इसके cross मिलेग, blocking voltage हो क्या मिलेगा, C से E के बीच के voltage V, C, E, तो यह voltage क्या positive, तो मैंने यहां क्या कर दिया, positive, तो यह भी कैसा switch आपका, single quadrant switch, correct हो इतनी बार, तो आप पास क्या होगा, diode, BJT, IGBT को आपने क्या बोल दिया, these all are unidirectional current flow, आप पास switch है, next आपका क्या है, these all are unipolar switches, correct हो, unipolar मतलब diode, एक के बोल बोल्टेज, negative voltage को BJT, positive voltage, लेकिन voltage एक ही है, इसका भी क्या है आप पास, positive voltage, correct हो इतनी बार, तो कैसे switch हो आपका होते है, unipolar switch, correct हो इतनी बार, BJ, आपका MOSFET भी हमेशा unipolar होता है, but आप current के terms अगर बात करोगे, this will be the bidire connection आगे भी आएगा, जो कि gate 2018 में जिस तरीके question आप से पूछा गया था, correct, तो single quadrant आपको समझ मा आगया होगा, किस तरीके चीज़ें आप करते हो, चलिए, अब आगे बढ़ते हैं, और देखते हैं, two quadrant and four quadrant, ध्यांस देखना इस चीज़ को, तो मैं कोई भी question लूँ, आपको तुरंत आपको answer करना है, अब आपको समझने की need नहीं, this is more than sufficient, आप switches के बारे में इतना समझ गए, चलिए, मैं कुछ भी बनाता हूँ, माल ये for example, मैंने कह दिया, तो आप बताईएगा, आप सब कुछ बताते रहिएगा, question के through, मैंने कहा, ये मेरा एक BJT है, and this is my diode, correct, this is my terminal, this is my terminal, आप से पूछा गया, similarly, यहाँ पे आप बना सकते हो, MOSFET, this is my MOSFET, और यहाँ पे एक diode लगा दिया, correct, this is IGBT, this is gate, this is again here also diode, ठीक है, तो मेरे पास क्या बन गया, this is C-Terminal, E-Terminal, this one is D-Terminal, S-Terminal, this is G-Terminal, this is G, this is C, this is what, E-Terminal, correct, इतनी बाद, अब आप से पुछा रहे हैं, बताइए कैसा Quadrant Operation, देखे जरा, ध्यांस देखेगा, ठीक है, जब जब आपके देखो Quadrant कैसे चेक किया आता, ध्यांस देखना बस, दोनों डिवाइस देखो आपने आप पता चल जागा, यह terminal आपका है, ठीक है, तो I हो गया, यह आग पास क इस डिरेक्शन और यहां निकलना चाहिए, तो आप बताइए, यह किजन में से कौन सर डिवाइस आपका अलाओ करेगा, ठीक है, क्या यह करेंट आपकी यहां पाएगी, दो में डिवाइड होगी, एक करेंट इधर जाएगी, और दूसरी करेंट इधर जाएगी, क्या यह एक करेंट इधर जाएगी, एक करेंट इधर जाएगी, जैट इधर जाएगी, इसका मतलब क्या हो गया, current की value इसके respect में ये वाली current क्या है negative है तिसका मतलब क्या मिलेगा आपको negative current यहाँ देखो न इस ठेंगल से एक current जब इधर जा रही थी ति ये positive current आपने लिया जब इधर जा रही थी ये current क्या होगे negative current तो diode आपका allow current मतलब ये जो आपका combination आपने बना है इस combination को हम कहते है composite switch क्या बोलते हैं इसको हम composite switch composite मतलब होता है two different devices को जब आप connect करके एक as a whole switch आप बनाते हो तो इसका meaning क्या हो गया आप पास composite switch तो इसका मतलब जब जब आपका on current इनमें कोई भी device तो दोनो current इपॉस्बिल करा सकते हैं या तो ये वाली current flow करेगी या तो ये वाली current flow करेगी दोनों के allow करेंगे flow कराना एक जब ये आपका allow होगा तो ये वाला नहीं allow करेगा जब ये allow होगा तो ये वाला allow नहीं करेगा इसका बदलब current आपकी दोनों possible है और जब ये composite switch on है obvious बात इसके cross voltage क्या मिलेगी, 0, अगर आप ideal situation में हो, correct, उतनी बात, तो voltage 0 हो गया, और यह on state मैंने show कर दिया, ये भी possible है, ये भी possible है, correct, next बताए, voltage blocking बात करते हैं, तो आप बताए, diode अगर voltage को block करेगा, जब जब डायोड आपके voltage को block करेगा, किस तरीके voltage को block कर सकता, अब बत voltage, plus minus इसको block करेगा, correct, उतनी बात, next बताए, BJT कौन से voltage को block करता है, C से E के बीच का voltage, जब जब आफ रहेगा, तो आब बताए, इसके cross voltage block करेगा, किधर block करेगा, plus minus, इतना, तो as a whole आप यहां से देखो, ध्यान से, यहां से, ठीके, यह भी plus minus, यह भी plus minus, इसका मतलब, as a whole अगर आप देखोगे, एक ही polarity आपको दिख रही न, plus minus, plus minus, individually अगर आप कहोगे, diode, negative voltage, diode के लिए, यह negative voltage होगा, BJT के लिए, यह voltage क्या होगा, positive होगा, but as a whole, क्योंकि आप composite सुच्च यूज कर रहे हो, इस terminal साब देखो बेटा, इस terminal स दिखेगा, plus minus, यह भी plus minus, मतलब, as a composite स अगर आप बात कर रहे हो, तो total voltage blocking हो रही हो, क्या हो यह आप पास, positive voltage, correct, ठीक है, इसका मतलब यह भी कैसा operation आपका, एक quadrant यह हुआ, next बताए, fourth quadrant यह हुआ, तो कितने quadrant बिले, दो quadrant, इसका मतलब कैसा switch आपका, two quadrant switch, और कैसा switch आपका, दो नो direction में लाओ कर सकता है, current flow कि इसका मतलब क्या हो गया, bidirectional current flow, but voltage blocking क्या कर रहा आपका, एक single direction कर रहा, single polar tick होती, इसका मतलब यूनि-polar आपका, तो यह composite switch कैसा आपका, bidirectional current flow device, दूसरा, unipolar आपका switch है, bipolar switch बिलकुल भी नहीं है, और ध्यान रखना, जब भी voltage current कुछ भी बात हो, बैटा, terminals देखो, अंदर situation, same situation इसके लिए, same situation इसके लिए, करेक्ट फूती बात, मतलब, ये तीनों ही switch आपके क्या है, ये तीनों ही switch कैसे है, आपके बैटा, unipolar है कि bipolar है, unipolar है, क्योंकि एक ही voltage को आपको block कर रहा है, दूसरा, bidirectional current flow है, क्योंकि दोनों current को क्या करेंगे, allow करेंगे, करेक्ट, ठी कि दर होगा, बोलिए बिटा, इधर से इधर जाएगा, तो कौन allow करेंगे, क्या diode allow करेंगे, बिलकुल नहीं करेंगा, क्योंकि cathodes and note कभी current नहीं flow करेंगे, in this direction, तिसका हमलब positive current, next बताइए, diode अगर आप इस तरी के current flow कराओगे, तिसका मतलब क्या है, diode allow करेंगा, diode के लिए ये वाली current, इस current के reference negative है, तो इसलिए इसको मैं negative show कर रखाऊ, next बताइए, V कांसा potential, ये block करेगा, cathode plus, negative A, ये भी क्या block करेगा, D2S voltage, तो यहाँ साब देखो, plus, plus, minus, तो इसका मतलब क्या मिलेगे, एक polarity, तो ये भी कैसा होगा, आपका, unipolar device, but current के sense में क्या होगा, ये, bid bidirectional device, correct, उतिन बार, similarly, IGBT, same thing आपका, ठीक है, इसका मतलब, इस तरीके switch होगा क्या कहते है, it is a two quadrant switch, two quadrant switch, next बता ही बटा, bidirectional, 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 current flow, current flow, and unipolar switch, unipolar switch, is it correct, ठीक है, और इस तरीके switch, जो आप पाऊगे, application में, ये, जो तीनों मैंने बना रखा, इसका application आप पाऊगे, बेटा, voltage source inverter में, correct, ठीक होगा, तो आप जब भी a switch use करोगे, वहाँ आपको need पड़ेगी, bidirectional, current flow की, but voltage को block करना के वोले, एक ही, voltage को block करना होगा, इसका meaning क्या होगा, इस तरीके switch को कहा apply करने वालो, आप VSI, तो VSI, जब आप पढ designing करते हैं inverter की, तो किस तरीके से उसकी design ही आपकी होती है, और क्यूं ऐसे switch ही use होते हैं, और कोई switch क्यूं नहीं use किये जा सकते, correct होगी इतनी बार, चलिए, आगे बढ़ते हैं, और देखते हैं, और combinations क्या-क्या हो सकते हैं, अब देखिए हमारे पास next के, आप पास कुछ examples म सारी चीज़े gate में आई हुई चीज़े हैं, ठीक है, इसलिए एक तरीके से सारे question cover हो गए आपके switches के, जितने मैं आ ले रहा हूं, सब के सब कहिन कहीं gate में आपसे पूछा गया है, तो सारे question सुच के आपके cover हो चुके, जो भी 8 से 10 question आपके आज तक पूछे गए हैं, सारा में देले रखा इसमें, ठीक है, ध्यास देखे ज़रा हैं पर, पहला आपकास के अदूबर, this is diode, this is our BJT, अब आपसे कह रहा है, ये कैसा सुच है, पहले बता तो composite switch, क्यों ये composite switch है, क्यों कि इसमें 2 devices use, diode है, और BJT है, आप बताइए, पहला current direction ये होगा, अगर इस तरीके current इसमें flow करना है, ये बिल्कुल allow कर रहा है, diode क्या allow करेगा, बिल्कुल allow करेगा, anode से cathode की तरफ, तो current का flow ये मिलेगा, that is correct, एक तो होगया, positive current, correct, next बताइए, जब आप पास, अगर current में this direction flow कराऊंगा, क्या allow करेगा, क्या ये allow करेगा, बिल्कुल नहीं allow करेगा, इसलिए allow नहीं करेगा, क्योंकि cathode से anode, और अगर ये allow नहीं किया, तो अब इधर तो कोई meaning नहीं रहा गया, इस चीछ का, क्योंकि यहाँ पर circuit में series में connected है, तो इसका बतलब negative current आपकी possible नहीं है, अब voltage इस बात करते है, बोलिए, ये जो भी voltage ब्लॉक करता है, C से E की तरफ ब्लॉ ठीक है, ये भी क्या करेगा, आपका, ये कौंसा voltage ब्लॉक करता है, बोलो बेट जरा, cathode क्या होता है, positive, anode क्या होता है, negative, तो ये voltage कौंसा ब्लॉक करेगा, आपका, minus, plus, ये voltage क्या, plus, minus, तो इसका मलब दोनों polarity block कर रहे है, plus, minus, और क्या, minus, plus condition, मतलब दोनों possible polarity block कर पाना, negative को block कर सकते है, positive को block कर सकते है, तो इसका मतलब क्या होगा, आपका, ये दोनों polarity, दूसरे का positive दिख रहे हैं, इसलिए मैं आपका पोजिट लिया, तो बोले कैसा quadrant operation है, two quadrant, correct, शुतनी बात, तो ये कैसा quadrant, two quadrant, कैसी सुच है, unit directional current flow, और कैसा, bipolar nature, bipolar क्यों है, क्योंकि दोनों voltage को क्या करेंगे, block करेंगे, same way में, ये क्या आप पास, IGBT in series with the diode, same condition ना, ये current अगर इधर सीधर आप flow कराओगे, बिल्कुल allow करेगा, क्या इस तरीके current को allow करेगा, बिल्कुल नहीं करेगा, क्योंकि डायोड कभी भी cathode, anode की तरफ, allow नहीं करेगा, इसका मलब current क्या positive, next बताइए, voltage बारे में बात करते हैं, जो आपका IGBT होता है, ये क्या होता है, collector, ये emitter, plus minus को क्या करता है, block करता है, ये किसको करता है, cathode plus, anode क्या, negative, plus minus, ये क्या, minus, plus था, आप पास, क्या मिलेगा, दोनों voltage block करेगा, ये भी कैसा है, same तरीके है ना, आपका, तो ये भी switch कैसा, आपका, unidirectional, but bipolar in nature, correct होतनी बात, इसकी बात करें, MOSFET बात करें, same condition, this is D, this is S, ये क्या आपास, diode है, ताप बते, current का flow इधर अलाओ होगा, बिल्कुल अलाओ होगा, एक direction तो ये होगई, क्या current इस तरह flow कर सकती, बिल्कुल नहीं कर सकती, क्यों डायोड इसको पॉलेटी, प्लस माइनस, माइनस प्लस ताप बताईए, ये आप पास, दो पॉलेटी आप मिली, ये भी कैसा हुआ आपका, unidirectional current और क्या, bipolar in nature, ठीक है, next, इसके बारे में बात करते हैं, जब current का flow, ध्यास देखना है, current का flow in this direction है, current अगर इस direction में ये एक current इधर आएगी, एक current इधर जाने कोशिश करेगी, क्या allow हो पाएगी इधर, cathode से note, बिल्कुल नहीं जाएगा, क्या इधर allow करेगी, बिल्कुल करेगा, c2e होगा, c2e, बताए, next, क्या ये current इसमें से allow करेगी, बिल्कुल allow करेगी, ये current इधर आएगी, और यही current सेम यहां सेम निकल इधर कोई current जाएगी, बिल्कुल नहीं जाएगी, क्या इधर से note current flow नहीं करेगी, ये current आपकी इधर से जाएगी, फिर यहां पहुचेगा, फिर यहां पहुचेगी, इसका मतलब ये diode allow करेगा, negative current को भी, इसका मतलब negative current भी possible है, next, ये कैसा voltage block करता है, plus minus बोली जरा, V करता ह है, correct इतनी बात, next, बताई, ये कैसा voltage block करेगा, plus cathode पे, यहां negative, next, बताई, ये कैसा voltage block करेगा, ये plus, ये negative, तो plus, plus भी है, और minus का भी बोल्टेज मतलब this one is like this one, इसका मतलब कैसा voltage, कैसा सुच आपका होगा, bipolar भी होगा, bidirectional होगा, तो इस तरीके सुच क्या होगा, आपके, four quadrant switch, कैसा सुच बेटा, four quadrant switch, is it correct, next, बताई, इस case माईए, क्या ये करेगा, बताईए, ये अगर current आपकी, इस direction, मोगित, बोलो, क्या इधर अलाओ होगा, नहीं अलाओ होगा, इधर current आपकी flow करेगी, c2 कहां तक, e तक bjt है, यही current आपकी same, इधर आजाएगी, तो current क्या म इस पूरे के series में है, तो अगर इधर current ये पहली block कर देगा, तो इधर current जाएगी, तो इसका अलाओ current क्या होगा, आपकी, unidirectional, वो भी कहा, this direction to this direction, next voltage बात करते, बोल्टेर अगर हम बात करेंगे, ये कैसा voltage, प्लस से माइनस, ये कैसा, प्लस से माइनस, ये कैसा, प्लस से म रखना है, कि आपको क्या चीज़े करने, तो आप धियान रखिए हमेशा, bipolar in nature, और unidirectional current, इस तरीके switches यूज़ कहां किया जाते हैं, आपके हमेशा, current source inverter में, जबकि voltage source मैंने क्या बताया था आपको, bidirectional current और unipolar voltage blocking ability वाले switches आपके कहां यूज़ होते हैं, voltage source inverter में, यहां ब बना हुआ है, और यह क्या होगा, base tunnel, तो आप बताई में रखो, कैसे कैसे होगा, if current is flowing in this direction, तो एक current इधर आएगी, एक current इधर जाने कोशिश कर, क्या इधर एलाव होगा, बिल्कुल नहीं होगा, क्यों, cathode से node की तरफ है, इधर node से cathode current यह जाएगी, next बताई, क्या इधर reverse current possible है, अगर current इहां से start करता मैं, तो यह current कहा जाती, एक इधर जाने कोशिश करती, allow नहीं होता, क्यों, cathode से node है, इधर current देखो, anode से cathode इधर जाएगी, फिर से BGT स्पास करेगी, फिर से यहां स्पास करेगी, इसका मतलब हो गया, कि यह जो आपका final वाला जो है, इसमे current दोनों तरह possible है, plus, minus, ठीक है, voltage बात करते हैं, यह जब भी block करेगा, plus, minus, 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 यह जब भी block करेगा, कितना block करेगा, plus, और यहां क्या बिटा, minus, यह block करेगा, plus, और यहां क्या बिटा, minus, तो माइनस से प्लास माइनस से माइनड से प्लस सि प्लस एक बोल्टेज कोई भी एक रास्ता आप पकल लो उसमें आप मतलब क्या मिल रिख ठोए अपको इट जोएे फूर क्वाडरेंट स्विच्छ तो ऐसे आप कितने भी combination आप बना सकते हो switching पे और इनका quadrant operation आप चेक कर सकते हो, किस तरीके साप quadrant operate करोगे, कहां किस का application होगा, this is very important for you, और आपको ये चीज़ समझनी पड़ेगी कि किस तरीके सीज़ों होगे, अब lastly एक आपका SCR आपका आता है, SCR में inherent आपकी क्या होती है, double voltage blocking के ability होती है, SCR में क्या होता है बिटा बोलो, SCR अगर आप पास है, ध्यान देना जरा, anode, cathode और gate terminal, ठीक है, तो आप ध्यान दो, जब भी SCR आपका on करेगा, current हमेशा anode से cathode flow करेगी, in this direction, मतलब, cathode से note current को SCR अलाओ नहीं करेगा, तो इसका मतलब भी positive current होगे, बट, जब भी SCR off होगा, भी आगे आने वाला SCR topic, तो आप ध्यान रखना में शा, SCR दोनों voltage block करता है, plus से minus भी करता है, plus से minus, मतलब minus से plus, और plus से minus, दोनों voltage block करता है, इसलिए SCR को क्या बोले आता है, यूनि डिरेक्शनल current flow device, बट, बाइडिरेक्शनल क्या voltage device, बाइडिरेक्शनल बोल्टेज है, या bipolar है switch, लेकिन यूनि डिरेक्शनल क्या आपका current device है, तो आपको switching में इस तरीके questions आपसे हमेशा पूछे जाते हैं, तो मैं आपको एक question देता हूँ, आप इस question को solve करिएगा अपने आप, और बताइएगा मच को जड़ा, ठीक है, ये एक SCR है, और इसके anti-parallel में एक diode है, आप judgment कर बताना, ये composite switch है, ये diode है, ये बटा क्या है, SCR है, ठीक है, ये बताइगा किस तरीके switch है, कितने quadrant का है, bipolar है, एक unipolar है, unidirectional है, आप सब को comment box में जरूर लिखेंगे किस type का आपका switch है, तो आपका switching वाला portion आपका complete हुआ, switches किस तरीके सा operate करते है, किस तरीके सा behavior होता है, कब bidirectional, कब unidirectional, कब bipolar, कब unipolar, ये सारी चीज़े मैं ने बता दी, इतने short notice में आपको इतनी चीज़ें अगर पता होंगी बेटा, तो definitely आप चीज़ों को बहुत easily handle करने जाओगे, तो next lecture हम लोग मिलेंगे, SCR की characteristic छोटी से देखेंगे, किस तरीके सा operation होता है, next हम उसके बाद तुरंत क्या करेंगा, आपका latching holding current, उसको हम include करेंगे, किस तरीके सा उसको numerical हम proceed करने आ लें, इसमें gate के 9 से 10 questions आपके totally cover मैंने कर दिये है, हर तरीके यही सुचेस आपसे बार बार पूछेंगे, किस तरीके सो operate करेगा, correct हूँ इतनी बात, चलिए, next lecture मिलेंगे, next topic के साथ, तब तक लिए good bye and thank you so much.